हाँ जी, क्या हाल चाल सभी CA Foundation के स्टूडेंट्स जिनका आज एग्जाम है, आपके एग्जाम की प्रिपरेशन हो चुकी होगी, I am sure आप एग्जाम देने जा रहे होंगे। बस ये लास्ट डोज एक जो मुझे आपको देनी थी वो है राइटिंग स्किल के ऊपर। आज जब लॉ का एग्जाम होगा, लॉ के एग्जाम में कुछ बातों का ध्यान रखना। हालांकि ये बातें मैंने रिवीजन क्लासेस के अंदर भी समझाई थी, बट लास्ट टाइम पे जाते जाते एक बार दोबारा बता देता हूं कि अगर कोई भी क्वेश्चन आए केस स्टडी बेस्ड, कोई भी केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आए तो किन किन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तीन स्टेप्स के अंदर सॉल्यूशन होना चाहिए। सबसे पहले शुरुआत होनी चाहिए रेलेवेंट प्रोविजन ऑफ लॉ की। जो भी रेलेवेंट प्रोविजन, जो भी लॉ उस पॉइंट पे लगता है तो उससे शुरुआत होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर क्वेश्चन ऑफर एंड एक्सेप्टेंस का लग रहा है तो ऑफर की डेफिनेशन से शुरुआत करो, कंसिडरेशन का लग रहा है तो कंसिडरेशन से शुरुआत करो, कैपेसिटी का लग रहा है तो कैपेसिटी वाले पॉइंट से शुरुआत करो कि सेक्शन 11 क्या कहता है कि every person having the capacity to contract provided he is of the age of majority of sound mind is not disqualified by the law. इस तरीके से शुरू करो। फ्री कंसेंट का आता है तो फ्री कंसेंट से शुरू करो। इस तरीके से रेलेवेंट प्रोविजन से शुरू करो। जो भी उस पर प्रोविजन हिट हो रहा है उसे लिखो, मगर दो तीन बातों का ध्यान रखना। मैक्सिमम तीन लाइंस और उसके बाद पैरा ब्रेक। पैरा ब्रेक करना है। पैरा को ब्रेक करते हुए नंबरिंग नहीं देनी, बल्कि सेमीकॉलन का यूज करना है। सेमीकॉलन, सेमीकॉलन, इस तरीके से। कुछ बच्चे क्या करते हैं, लेफ्ट साइड पे बहुत ज्यादा मार्जिन छोड़ के राइट हैंड साइड से लिखना शुरू करते हैं। ये बिल्कुल नहीं करना, आपने बिल्कुल लेफ्ट हैंड साइड से ही लिखना शुरू करना है। जहां से आपने सेमीकॉलन डाला वहीं से लिखना शुरू कीजिए। फालतू के लेफ्ट हैंड साइड वाले मार्जिन छोड़ने की जरूरत नहीं है। फिर लिखने के बाद आपको अगर कोई लगता है कि वाह ये पॉइंट तो बहुत जबरदस्त था, वो आप खुद जानते होंगे कि हाँ जी ये, ये पॉइंट तो बहुत मेन पॉइंट, इसके अंदर सबसे पॉइंट यही है, मेन लाइन यही है, मेन वर्ड यही है, उसको हो सके तो प्लीज अंडरलाइन कर देना। अगर आपको टाइम मिल रहा हो तो प्लीज अंडरलाइन जरूर कर देना, ठीक है जी। तो ध्यान रखना रेलेवेंट प्रोविजन। अगर मैं कहूं कि टोटल आंसर की लेंथ कितनी होनी चाहिए तो ध्यान रखना 70% आपके आंसर की लेंथ ये रेलेवेंट प्रोविजन के अंदर आनी चाहिए। फिर आता है स्टेप नंबर 2, जो गिवन केस है ना, उस गिवन केस को आपने यूज करना है। गिवन केस को यूज करना है। फॉर एग्जाम्पल केस में क्या हुआ, राम ने श्याम को टांग मारी, श्याम ने राम को गाली दी, जो भी हुआ यहां पे लिखो इस केस में इन the given case ये हुआ है, दोनों ने अपनी ऐसी तैसी कराई है, बस लिख दिया, ठीक है जी। थर्ड स्टेप, थर्ड स्टेप को हेडिंग जरूर देना है, कंक्लूजन।
कंक्लूजन। अब कंक्लूजन मतलब बस कंक्लूड करो, जैसे जज साहब कहते हैं ना, सारे गवाहों और बयानों को मद्देनजर रखते हुए अदालत इस नतीजे पे पहुँची है, तो बस आपने भी कंक्लूड करना है कि बेस्ड ऑन अबव प्रोविजन, जो भी आपने प्रोविजन लिखा है, we may conclude that, we may conclude that कि आपका डिसीजन क्या है वो डिसीजन लिखो, और एक लाइन के अंदर उस डिसीजन का रीजन भी जरूर लिखो, सेंस क्यों ये डिसीजन है, सेंस, बस वन लाइनर, ये डिसीजन का रीजन जरूर लिख देना, ठीक है जी। अब ध्यान रखना, स्टेप नंबर वन, आपकी टोटल ओवरऑल जो जो आंसर की स्ट्रेंथ होगी उसका 70% स्टेप नंबर वन होगा। स्टेप नंबर टू आपका 10 से 15% तक होगा, और स्टेप नंबर थ्री आपका 15 से 20% तक होगा, ध्यान रखना। स्टेप नंबर थ्री सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, सबसे पहले वो आपका स्टेप नंबर थ्री देखेगा, सबसे पहले स्टेप नंबर थ्री देखेगा, फिर उसके बाद स्टेप नंबर वन पे आएगा। तो स्टेप नंबर थ्री को छोटा रखना है जिससे वो डिसाइड कर सके कि बच्चे को अकल है, आंसर लिखने, आंसर जो उसने लिखा है वो सही है या नहीं है। उसके बाद वो स्टेप नंबर वन पे आएगा तो आपको उसे वहाँ प्रेजेंटेशन से इंप्रेस करना है। प्रेजेंटेशन में अगेन मैक्सिमम तीन लाइनें और सेमीकलन से हर तीन लाइनों के बाद पैराग्राफ को तोड़ते जाना, तोड़ते जाना, तोड़ते जाना। आप में से ज्यादातर बच्चे मिस्टेक क्या करके आएँगे मैं बता देता हूँ, उसको अवॉइड करना प्लीज इस वीडियो को सुनने के बाद। वो क्या, सबसे ज्यादा जोर दिया जाएगा स्टेप नंबर टू के ऊपर। ध्यान रखना स्टेप नंबर टू का एक भी नंबर नहीं होता। सबसे ज्यादा जोर, सबसे ज्यादा पूरे के पूरे क्वेश्चन को इन द गिवन केस ये हुआ है उतार देंगे। अरे भाई उसका एक भी नंबर नहीं है सर, अगर ना लिखे तो लिखना जरूरी है, मगर जब एक भी नंबर का नहीं है और मैंने कहा दस से पंद्रह परसेंट की लेंथ बस इसमें होनी चाहिए मैक्सिमम, तो उस, इस हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हो कि इसको मैक्सिमम दो या तीन लाइनों से ज्यादा का लिखना ही नहीं है सेकेंड स्टेप को। अच्छा ये वन टू थ्री वहाँ पर मत लिख के आना, ना ही पैराग्राफ को नंबरिंग देनी है, मैंने कहा ना सेमीकोलन से पैराग्राफ को तोड़ना है। तो तीन स्टेप्स के अंदर रेलेवेंट प्रोविजन, गिवन केस में क्या हुआ, इन द गिवन केस जो क्वेश्चन में दिया हुआ है उस केस में क्या हुआ है, और लास्ट में conclusion based on the above provision we may conclude that decision लिखा और सिंस लिखा कि हम ये डिसीजन क्यों दे रहे हैं। वन लाइनर सिंस का जरूर आना चाहिए कि सिंस, अगर चार लाइनों में भी कंक्लूजन चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर चार से पांचवी लाइन नहीं जानी चाहिए, ध्यान रखना। मैक्सिमम चार लाइन है बस, ये फंडामेंटल आज के लिए लेके चलना बस, ठीक हो गई इतनी बात। तो ये तो हुआ केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन। फिर दूसरा क्वेश्चन आपको मिल सकता है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें कहा जाएगा कि acceptance to an offer is just like a lighted match to a gun powder something. सबसे पहले बताओ कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, बस ये लिखना है। तो आंसर की शुरुआत ही स्टेटमेंट बेस में कैसे लिखनी है, दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट या फिर इनकरेक्ट।
जो भी करेक्ट है या इनकरेक्ट है, जो भी लिखना है, स्टेटमेंट लिखा। उसके बाद आपने हेडिंग डालनी है रेलेवेंट प्रोविजन की। रेलेवेंट प्रोविजन, ये हेडिंग वहां पर डालनी है। केस स्टडी में आपको हेडिंग नहीं डालनी रेलेवेंट प्रोविजन की, ये नहीं लिखना रेलेवेंट प्रोविजन, बस आपको लिखना शुरू कर देना है। कैसे लिखने की भी शुरुआत कैसे करनी है, as per the provisions of Indian Contract Act 1872 या फिर सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 या फिर जो भी आ रहा है, बस ये ऐसे शुरुआत कर देना। रेलेवेंट प्रोविजन हेडिंग नहीं देनी, बट जैसे ही स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आएंगे आपको हेडिंग देना है रेलेवेंट प्रोविजन। अब पहले सबसे पहले आपने लिखा स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट है, उसके बाद रेलेवेंट प्रोविजन के अंदर आप प्रोविजन पूरा लिख के आएंगे, जो भी लॉ का प्रोविजन वहां पर बनता है सारे का सारा लिखाएंगे। एंड लास्ट में कंक्लूड भी जरूर, जरूर करके आएंगे, बट वर्ड कंक्लूजन नहीं आएगा यहां पर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में। Thus we may conclude that, अब जो क्वेश्चन में स्टेटमेंट दी है, acceptance to an offer is same as lighted match to gunpowder. लो जी, तो जो क्वेश्चन में लाइन दी है वो मैंने लास्ट में रिपीट कर दी। सबसे पहले लिखा स्टेटमेंट करेक्ट है, फिर उसके बाद रेलेवेंट प्रोविजन लिखा। रेलेवेंट प्रोविजन ध्यान रखना, अगेन मैक्सिमम तीन लाइन, पैराग्राफ तोड़ा सेमीकोलन के थ्रू, पैराग्राफ तोड़ा सेमीकोलन के थ्रू, लेफ्ट मार्जिन फालतू के नहीं रखने हैं, नहीं रखने हैं, बिल्कुल सेमीकोलन तोड़ते ही, सेमीकोलन डालते ही लेफ्ट हैंड साइड से बस शुरू कर दो, शुरू कर दो। समझ आ गई बात? ये दो तरीके के क्वेश्चन तुम्हें करने आएंगे और तीसरा क्वेश्चन आ सकता है जिसके चांसेस थोड़े से कम हैं, वो है प्लेन वनीला थ्योरेटिकल क्वेश्चन। तो वो तो जो आज तक ऐसे करते आ रहे हो, बिजनेस स्टडी वगैरह बिल्कुल वैसा ही करना है। तो ये आपका प्रेजेंटेशन का तरीका होगा जिसको आज आपको फॉलो करना है लॉ के अंदर। प्लीज मेक श्योर, एक और चीज, आखिरी टिप जो मैं बोलने जा रहा हूं वो ध्यान से सुनिएगा। Please make sure hundred percent paper cover करके आना है। सर अगर मान लीजिए मैं एक चैप्टर छोड़ के ही चला गया हूं और उसी चैप्टर से क्वेश्चन आ गया तो फिर मैं क्या करूं? हाँ, अब आता है जुगाड़ का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? अब जुगाड़ का। अब जुगाड़ कैसे करना है? ऐसा क्वेश्चन जो आपको बिल्कुल नहीं आता उसे सबसे लास्ट में करना। सबसे लास्ट में फिफ्थ का ए पार्ट, मुझे बिल्कुल नहीं आता कि acceptance to an offer is what is same as matching light, lighting match to the gun powder, मुझे बिल्कुल नहीं आता। अब मैं क्या करूं? मुझे इतना तो पता है कि एक्सेप्टेंस की बात कर रहा है, हाँ एक्सेप्टेंस की डेफिनेशन मुझे आती होगी, यस। एक्सेप्टेंस के बारे में मुझे पता भी होगा कुछ, यस। लिखते जाना, लिखते जाना, लिखते जाना, पैराग्राफ को अब तोड़ना मत, मगर ये जुगाड़ सबसे लास्ट में करना, बता रहा हूं सबसे लास्ट में जुगाड़ करना। पैराग्राफ को आप टूटने मत देना, टूटने मत देना, टूटने मत देना, जितना लिख सकते हो लिखते रहना, लिखते रहना। एक्सेप्टेंस के बारे में ही पता लगा फिल्मी गाने लिखा है एक्सेप्टेंस के बारे में। हुआ क्या, एक हिट एंड ट्रायल है कि जहां मुझे कुछ नहीं मिलना था क्योंकि मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, वहां मैंने जो मेरे को ज्ञान था उस टॉपिक पे मैंने सारा पेल दिया पकड़ के, शायद शायद मुझे एक या डेढ़ नंबर मिल जाए, बस ये उसकी जंग है। मतलब कहने का क्रक्स ये है, छोड़ के कुछ नहीं आना, लिख के सब कुछ आना है वहां पर। तो अपना टाइम इस तरीके से मैनेज करना। सर चार नंबर में कितनी शीट भरें? जो चार नंबर है उसके लिए आपकी पहली शीट भरी भरी होनी चाहिए, जो आपको पेपर की आंसर शीट मिलेगी ना, उसकी आंसर शीट की <clears throat> चार नंबर पे आपका पूरी शीट भरी हो। चार या पांच नंबर पे आप कह सकते हो कि पूरी शीट भरी हो, ठीक है। तीन नंबर पे आप उसी हिसाब से कम कर सकते हैं। चार और पांच नंबर पे पूरी शीट भरी होनी चाहिए, बस ध्यान रखना। छह नंबर पे आपको एक पेज से भी आगे लेके जाना पड़ेगा आंसर्स को। तो इस तरीके से, मतलब छह नंबर का आए, वैसे आएगा नहीं, चांसेस कम है, चार या पांच नंबर के ही या तीन नंबर के ही क्वेश्चन आएंगे। तो कोशिश करना जीरो से शुरू करना, कंसिडरेशन का क्वेश्चन मिले कंसिडरेशन की डेफिनेशन से, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस का ऑफर की डेफिनेशन से, एक्सेप्टेंस की डेफिनेशन से, एग्रीमेंट का क्वेश्चन मिले, कॉन्ट्रैक्ट का क्वेश्चन मिले, कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन से, ऐसे शुरुआत करना। ठीक हो गई इतनी बात। चलिए, एग्जाम में जाने से पहले माता पिता का आशीर्वाद लेके जाना, वो सबसे ज्यादा जरूरी है, सबसे ज्यादा जरूरी है। माता पिता से आशीर्वाद लेके जाना, सफलता का आशीर्वाद, उनका जो, जो दिया गया आशीर्वाद है, बस वो समझ लो ऊपर वाले का आशीर्वाद है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको एग्जाम के लिए, एंड मैं विश्वास करता हूं आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। Thank you, thanks a lot, bye bye, take care, खुश रहिए।